नमस्कार आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूज सावन के पहले सोमवार में आजमगड के भवरनात मंदिर में भक्तों का मेला उमर पड़ा इस मंदिर के बारे में मानेता है कि यहां से भक्त जो भी अपने मन की मुराद मांगते हैं भगवान भोलेनात उनकी हर मुराद को जरूर पुरी करते हैं इसी कारण यहां पर पूरे सावन भक्तों का मेला लगातार चलता रहता है इस मंदिर के बारे में मानता यह भी है कि मुगलकाल में जब इस मंदिर पर ओरंगजेब ने आक्रमण किया तो भगवान भोलेनात ने भवरे के रूप में ब्रकट होकर ओरंगजेब को यहां से बगाया था उसके बास से इस मंदिर की महत्ता और भी बढ़ गई जिसके कारण यहां दूर दूर से दर्शनगर में लोग आते हैं आप देख रहे हैं सबसे तेज न्यूस के लिए आजमगर से राकेश वर्मा की रिपोर्ट हाकिष्वा हैं सौला अपर मैं अजिएवाट आप दिसके पाइप आप दो स्बस्भाट जजएग हैं आप दो हैं आप जाप दो आप धाप आप आप यहाँ दो मैं अव्तनर दो वर्मान अटमट ध्रतार अपना भविश्य इंदु प्रकाश फार्मसी के साथ डी फार्मा और बी फार्मा करके इंदु प्रकाश फार्मसी एठाल्धरपुर माउ और साइक कॉलेज ओफ फार्मसी से एलोपेथिक में डी फार्मा करें विजिट साइक कॉलेज ओफ फार्मसी सिकाटिया रोस गार्डन के सामने माउ अगर आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करें, शेर करें साथ ही हमारे यूट्यूब चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले लेटेस्ट वीडियो अपडेट के लिए घंटी बटन दबाए